HN ROM 20.7.9 जो कि आपको बेस्ड ऑन मिल जाता है miui 12.1 पे। दोस्तों ये जो यू बिल्ड नहीं है, ये बेसिकली HN ROM है और इसके अंदर में आपको जो जितने भी यू के अंदर में जो भी थोड़े बहुत बग्स थे वो सारे चीज़ें फिक्स हो गया है और ये आपको और भी ज़्यादा स्मूथ मिला है। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले। तो मैं Shivanshu Suraj आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। यूआई एनिमेशन दोस्तों यूआई एनिमेशन से हम स्टार्ट करते हैं और इस रोम के अंदर आपको यूआई एनिमेशन बहुत ही स्मूथ मिल जाता है। बेसिकली अगर आप यहाँ पे ट्राई करते हैं तो आप देखेंगे डे टू डे यूज के अंदर आपको यूआई बहुत ही स्मूथली यहाँ पे रिसेंट ऐप में भी जाता है और अगर आप किसी ऐप को ओपन एंड क्लोज करते हैं तो आपको सटल वे में एनिमेटेड वे में जो सो बंद होता है तो आपको यहाँ पे एनिमेशन के मामले में भी काफ़ी अच्छा ये रोम है। और आप देखेंगे यहाँ पे कोई थर्ड पार्टी अगर आप कोई ऐप ओपन करते हैं वो हो गया, या फिर आप अगर फर्स्ट पार्टी भी ऐप ओपन करते हैं क्लोज करते हैं तो आपको एनिमेशन बहुत ही अच्छे से वहाँ पर शो होता है। और अगर बात करता हूँ दोस्तों डुअल स्टेटस बार का, तो आपको ऊपर में यहाँ पे मिल जाता है डुअल स्टेटस बार, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे दो स्टेटस बार है और जिसका फीचर आपको जो ज़्यादातर अब जो है you port के अंदर में या फिर जितने भी हमारे पास में miui 12 का पोर्ट मिला हुआ है poco f1 के लिए सभी के सभी में ज़्यादातर में मिल जाता है। एक मैड एफ को छोड़ करके मैड एफ के अंदर में आपको जो डुअल स्टेटस बार का फीचर नहीं मिलता है, बाकी आपको सभी रोम के अंदर में मिल जाता है। गीक बेंच स्कोर का बात करें दोस्तों तो ये आपका स्कोर रहा गीक बेंच का। लेकिन अगर मैं यहाँ पे रियलिटी की बात करता हूँ दोस्तों तो डे टू डे लाइफ के अंदर में आपको गीक बेंच स्कोर उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है, जो कि मैं आपको हर बार बताता हूँ कि गीक बेंच का जो स्कोर होता है वो कहीं ना कहीं आपको बस एक परफॉर्मेंस दिखाता है कि आपका फ़ोन जो सो क्या कैपेबिलिटी है। बट जो डे टू डे यूज के अंदर में अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों तो आज ये रोम जो सो I mean release किया गया था और मैं आज सुबह से इसे ट्राई कर रहा हूँ। I mean जब रिलीज़ किया गया था उसके बाद से मैंने इसे फ्लैश किया है। एंड then अगर मैं आज का यूजेज बताऊँ दोस्तों तो इस पूरे रोम को यूज़ करने के बारे में मुझे बस एक जो है सो एक चीज़ सटल लगा है, थोड़ा सा लैग लगा, वो मैं बाद में बात करता हूँ। बट यहाँ पे आपको स्मूथनेस का मामला बहुत अच्छा है। यहाँ पे डे टू डे यूज के अंदर आपको जो है सो कोई दिक्कत नहीं आने वाला, गीक बेंच के स्कोर से उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। वहीं पे दोस्तों अगर मैं कर्नल की बात करता हूँ तो आपको यहाँ पे प्रिफ कर्नल मिल जाता है, इसका आपको जो स्टॉक कर्नल है। और अगर आप चाहें तो दोस्तों इसमें आप डी एट जी कर्नल हो गया, फिर एन जी के कर्नल हो गया, या फिर आप जैसे लॉरन कर्नल, कोई पे भी कर्नल पे जा सकते हैं, आपको फुली छूट है, किसी पे भी जा सकते हैं, ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं थोड़े बहुत। लेकिन आप अगर थोड़ा सा ध्यान से, क्योंकि प्रिफ कर्नल मुझे काफ़ी अच्छा लगता है गेमिंग वगैरह के मामले में, और इससे बेहतर अगर आप चाहते हैं दोस्तों लॉरन और डी एट जी पे जाए। और बेसिकली अभी जो एन जी के का और जो सिल्वर कोर कर्नल है, सिल्वर कोर कर्नल का मुझे काफ़ी गलत फीडबैक मिला है, क्योंकि मेरे एक दो दोस्त है जो कि सिल्वर कोर कर्नल एक बार यूज़ किया और उसके बाद से उसके फ़ोन में जो चार्जिंग इशू वगैरह आने लग गया। तो आप थोड़ा सा सिल्वर कोर से थोड़ा सा साइड होकर के लॉरन या फिर आप डी एट जी ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों बैटरी बैकअप इस रोम का जो आपको डिसेंट मिल जाता है, not the great. अगर मैं बात करता हूँ किसी और जैसे miui 11 या फिर स्टॉक रोम से, तो यहाँ पे दोस्तों आपको उस तरीके का बैटरी नहीं मिलता है। जैसे बेसिकली ये जो प्रिफ कर्नल के ऊपर में आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस देता है, गेमिंग बहुत अच्छा देता है, स्मूथ गेमिंग देता है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों बैटरी के मामले में एक चीज़ कहूँगा, कैमरा।
आज जो सो मैं सुबह से जब ट्राई किया हूँ, आई मीन जब रोम को इंस्टॉल किया तो उसके बाद मैंने फुल चार्ज किया और तब से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मेरा सबसे पहले तो वो रिस्टोरेशन के गूगल प्ले स्टोर सबसे ज़्यादा बैटरी खाया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। और उसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पे हमारा जो कैमरा यहाँ पे बैटरी खाया हुआ है, तो कैमरा जो कहीं ना कहीं बैटरी ज़्यादा इसमें ड्रेन कर रहा है। और बेसिकली जो मेरा आज यूज था कैमरा के अंदर में वो फोर के थर्टी एफ पी एस पे मैंने रिकॉर्ड किया था वीडियो, एंड then अब मैंने टेन एटी पी में थर्टी एफ पी एस पे वीडियो रिकॉर्ड किया है। बट यहाँ पे मुझे कैमरे के अंदर में लगा कि काफ़ी ज़्यादा डिग्रेडेशन हुआ है, क्योंकि मैं जब थोड़ा सा बाहर गया हुआ था और वहाँ पे मैंने कुछ मीन अभी जो सो स्कूटी चलाना सिखा रहा था घर के एक मेंबर को, तो वहाँ पे क्या हुआ कि मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था तो काफ़ी जल्दी हाईली डिग्रेड हुआ है और उस टाइम पे जो सो हीटिंग इशू भी ज़्यादा हो रहा था। तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपको कैमरे के मामले में बैटरी इशू लगेगा, तो अगर आप यूज करते हैं कैमरा वगैरह ज़्यादा तो आपको थोड़ा सा कर्नल चेंज करना पड़ सकता है, मे भी हो सकता है कि ये कर्नल इशू हो। स्पेशल फीचर दोस्तों, स्पेशल फीचर के मामले में अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको स्पेशल फीचर तो सारे मिलते हैं। फ्लोटिंग विंडो काम कर रहा है, सभी चीज़ें काम कर रहा है, वीडियो टूल बार भी बहुत अच्छे से काम कर रहा है। आ, मैंने वीडियो टूल बार यूज़ किया है आई मीन यूट्यूब के अंदर में अच्छा है, बट आई मीन मैं अगर ऑडियो ही सुनना होगा तो मैं यहाँ पे यूट्यूब म्यूजिक ऐप क्यों नहीं यूज़ कर लूँ, मुझे उतना ज़्यादा यूजेबल नहीं लगा वीडियो टूल बार, सही बताओ तो। फ्लोटिंग विंडो यूजेबल लगता था और फ्लोटिंग विंडो मैं हमेशा से दिखाता था आपको जी कैम को फ्लोट करवा के। तो बेसिकली मुझे इस रोम के अंदर में थोड़ा सा क्या लगा कि मैंने जी कैम को सारे के सारे परमिशन दे रखे हैं ऑलरेडी, बट यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जी कैम हमारा फ्लोटिंग वे में नहीं आ रहा है। अगर आप इसको रिसेंट ऐप के अंदर में भी लेके जाते हैं और तब भी आप यहाँ पर टैप करते हो तो दोस्तों यहाँ पर भी आपको आई मीन फ्लोटिंग विंडो के लिए नहीं आता है। तो कहीं ना कहीं आई मीन चेंजेस किए गए हैं परमिशन के अंदर में कुछ ना कुछ चेंजेस किया गया, बट यहाँ पे ठीक है, आई मीन जी कैम नहीं हो रहा है फ्लोट, बट यहाँ पे यूट्यूब वगैरह फ्लोट हो रहा है, म्यूजिक ऐप फ्लोट हो रहा है। और लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मुझे अभी भी सिक्योरिटी कंसर्न है, जो कि आई मीन स्पेशल फीचर के अंदर आपको सिक्योरिटी ऐप मिलता है, जिसके अंदर आपको गेम बूस्टर वगैरह सभी चीज़ें मिलता है, बट वहाँ पे दोस्तों क्लीनर ऐप भी मिलता है, जो कि अभी क्लीन मास्टर को बैन किया गया है और सारे के सारे वीडियोज वगैरह आ रहे क्लीन मास्टर वगैरह वगैरह। तो दोस्तों अभी भी स्टिल यहाँ पे आपको क्लीन मास्टर यहाँ पे मिल जाता है। ओके, सो मैं इसे ओपन कर रहा हूँ क्लीनर ऐप को, एंड आप देखेंगे यहाँ पे क्लीनर ओपन करेंगे एंड सेटिंग पे जाएंगे तो दोस्तों आपको अभी भी दिखेगा डेफिनेशन के अंदर में क्लीन मास्टर। सो स्टिल अभी भी ये क्लीन मास्टर है। अगर आप इसको रिमूव करना चाहते हैं दोस्तों आपको एडीबी कमांड से सुपर रूट परमिशन से आप इसको रिमूव कर सकते हैं, बट स्टिल आई मीन अगर पोर्ट जो कर रहे हैं रोम को तो मैं एक मेरा सजेशन रहेगा कि उसके अंदर से क्लीन मास्टर को अगर रिमूव कर दिया जाए सिस्टम ऐप से तो बेहतर होगा, बेटर होगा, ठीक है। तो ये मेरा कहना है यहाँ पे। दोस्तों स्पेशल फीचर का मामला ये रोम काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छे से आप यूज कर पाओगे। तो डिपेंड करता है आपके यूजेज के ऊपर में, क्योंकि सेकंड स्पेस और जो हमारा फ्लोटिंग विंडो है, जो वीडियो टूल बार है, गेम स्पेस, तो इस सभी चीज़ों के अंदर में मुझे दो चीज़ें सबसे ज़्यादा यूज होता है, गेम स्पेस और दूसरा हमारा जो है फ्लोटिंग विंडो। और video tool bar I don't know कौन यूज़ करता है, आप अगर यूज़ करते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइए। ऑथेंटिकेशन की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, इस रोम के अंदर आपको ऑथेंटिकेशन के लिए सभी सभी ऑथेंटिकेशन मिल जाते हैं, जो कि हमारा फेस अनलॉक हो गया, एयर कैमरा वाला, और जो हमारा फिंगरप्रिंट हो गया वो भी काम कर रहा है काफ़ी अच्छे से। और जितने भी हमारे सिक्योरिटी कंसर्न है वो सभी आपको प्ले प्रोटेक्ट वगैरह मिल जाता है। सी टी एस प्रोफाइल भी क्लियर है यहाँ पे, अगर आप मैजिस्क को हाइड कर लेते हैं और मैजिस्क ऐप को भी हाइड कर लेते हैं तो। और उसके अलावा दोस्तों डी आर एम इन्फो पे भी आपको एल वन का सपोर्ट मिल जाता है। तो चलिए मैं आपको दिखा दे रहा हूँ हमारा फेस अनलॉक। तो ये रहा हमारा लॉक हो गया, एंड then हम जो सभी फेस अनलॉक करेंगे तो ये हमारा फेस अनलॉक भी फटाफट से हो गया। ओके, सो मैं आपको एक बार और से दिखा रहा हूँ।
तो ये जस्ट तो फेस अनलॉक काफ़ी फास्ट है, कोई इशू नहीं है आपको आयर कैमरा के अंदर में। जो आपको इशू आने वाला है दोस्तों वो सिक्योरिटी कंसर्न को लेकर के क्लीन मास्टर को है, तो अगर आप उसको रिमूव कर सकते हैं तो रिमूव कर लीजिए। थोड़ा सा बस वही एक सिक्योरिटी कंसर्न है इस रोम के अंदर में, बाकी और कोई सिक्योरिटी कंसर्न नहीं है आपको ऑथेंटिकेशन के मामले में। कैमरा दोस्तों अगर मैं कैमरा की बात करता हूँ इस रोम के अंदर आपको सो कैमरा मी का मिल जाता है वर्जन फोर वाला, और दूसरा हमारा पिक्सल कैम तो है ही है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने कैमरा का काफ़ी ज़्यादा आज यूज़ किया है और उसका मैं आपको सैंपल भी दिखाने वाला हूँ। और बेसिकली कैमरा के अंदर में आपको कोई इशू नहीं आएगा, बट आपको एक इशू जो पिक्सल कैम वर्जन टू मैंने यूज़ किया उसके अंदर मुझे लगा है वो ये है कि वीडियो जब हम रिकॉर्ड करते हैं जो एंडिंग होता है, एंड आप जब वीडियो करते हैं तो कहीं ना कहीं मुझे सो फोर के वाले वीडियो के अंदर में कहीं ग्लिच हो जा रहा है। वैसे I mean sixty F P S पे टेन एटी पी में सिक्सटी एफ पी एस पे जो रिकॉर्ड करता हूँ और जो गूगल कैम हमारा पिक्सल कैम वर्जन टू उसके अंदर में भी आई मीन कहीं कहीं पे ऐसे ऐसे करके स्लाइड्स में ग्लिच जैसा आने लग जाता है। तो ये चीज़ मुझे लगा कि तो मैं अभी इसको ट्राई कर रहा हूँ, डिफरेंट डिफरेंट जी कैम ट्राई कर रहा हूँ, तो अगर ये सभी सभी जी कैम के अंदर में आता है तो मुझे लग सकता है ये जो सो रोम का इशू है, बट स्टिल अभी भी मुझे लग रहा है ये जी कैम का इशू है। हो सकता है किसी आई मीन स्पेशली एक जी कैम के अंदर में ऐसा इशू हो सकता है, तो इस वजह से ये हम अभी कंफर्म नहीं कर सकते। तो यहाँ पे मैं आपको और भी बहुत सारे सैम्पल्स दिखा रहा हूँ, आप एक बार चेक कीजिएगा और कौन सा ग्लिच है वो भी मैं आपको यहाँ पे शो कर रहा हूँ। गेमिंग की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों इस रोम के अंदर आपको गेम प्ले बहुत ही अच्छा मिल जाता है, काफ़ी स्मूथ गेम प्ले है और काफ़ी बढ़िया है, जो कि आपको जैसे एन टू टू पे स्कोर भी काफ़ी अच्छा खासा डिसेंट स्कोर मिलता है और यहाँ पे आपको गेम प्ले भी काफ़ी स्मूथ मिल जाता है। बट यहाँ पे मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि बेसिकली अगर आप यहाँ पे पैंतालीस मिनट से ऊपर करते हैं गेम प्ले और वो भी एम्बियंट टेम्परेचर पर दिल्ली के अंदर में अगर मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ और इसके अकॉर्डिंग मैं बताऊँ तो दोस्तों यहाँ पे एम्बियंट टेम्परेचर हमारा थर्टी एट डिग्री होता है और जो हम 45 या फिर एक घंटा तक गेम प्ले करते हैं तो हमारा फ़ोन का जो टेम्परेचर होता है 48 डिग्री हो जाता है। एंड then जब जैसे ही 49 डिग्री तक पहुंचता है हमारा गेम प्ले जो टेम्परेचर है फ़ोन का गेम प्ले के अंदर में, तो दोस्तों हमें कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत लैग मिलता है। वो लैग मैं आपको बताता हूँ किस तरीके का होता है। वो बेसिकली जब आप इसको ऐसे करके मूव करते हैं किसी भी प्लेयर को उसके अंदर में, तो वो मूवमेंट के अंदर में हल्का सा जटर मारता है। तो वो चीज़ें मुझे लगा यहाँ पे। और बेसिकली स्टार्टिंग में आपको बहुत ही स्मूथली वो रन होता रहता है, ऐसा लगता है सिक्सटी एफ पी एस पूरा है, और जब आपका टेम्परेचर राइज हो जाता है उस टाइम पर भी हमें सिक्सटी एफ पी एस ही मिलता है, बट स्टिल वहाँ पे आपको थोड़ा ना थोड़ा कहीं ना कहीं जटर मारेगा। तो वो चीज़ आपको ध्यान देना है यहाँ पे दोस्तों। अगर आपको उसको कंट्रोल करना है तो आपको जैसे मैजिस्क में थर्मल जो थर्मल मॉड्यूल है वो डालना होगा, और बिन्स थर्मल ज़्यादातर लोग यूज करें अभी फिलहाल। वैसे अगर आप चाहें तो यहाँ पे डी एट जी कर्नल भी यूज़ कर सकते हैं। डी एट जी कर्नल में मैंने एक चीज़ फ़ायदा पाया है कि उसके अंदर में टेम्परेचर चाहे फिफ्टी फाइव डिग्री क्यों ना हो जाए, आपका फ़ोन ब्लास्ट हो सकता है नो डाउट, फिफ्टी फाइव डिग्री भी हो जाए तो भी आपका जो वहाँ पे टच रिस्पॉन्स और जो गेम प्ले है वो बहुत ही स्मूथ रहेगा। तो ये चीज़ें थोड़ा बहुत डिफरेंस है आपको, आई मीन जो डी एट जी कर्नल है एंड then हमारा जो स्टॉक कर्नल है प्रिफ कर्नल। मेरा ओपिनियन है दोस्तों इस रोम को लेकर के ये रोम जो सो काफ़ी अच्छा है एक मेरे जैसा जनरल यूज़र के लिए, क्योंकि मेरे को जो है स्मूथनेस काफ़ी अच्छा लगता है। एम आई यू आई ट्वेल्व का जो एनिमेशन है वो काफ़ी सटल एनिमेशन है, बहुत अच्छे से एनिमेटेड वे में जो ओपन होता है, क्लोजिंग होता है ऐप का, तो वो काफ़ी अच्छा मुझे लगा है एम आई यू ट्वेल्व के अंदर में।
बट यहाँ पे मुझे सो एक चीज़ ये लगता है कि एम आई यू आई के अंदर में आपको व्लॉग मोड सभी चीज़ें देना चाहिए, क्योंकि अगर हम एम आई यू आई के अंदर में जब भी यूज़ करते हैं एन एक्स कैमरा, तो दोस्तों उसके अंदर में क्या होता है कि सेटिंग हमेशा क्रैश करने लग जाता है। एन एक्स कैमरा का आप जो सेटिंग के अंदर में जाएंगे तो वहाँ पर क्रैश करने लग जाता है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अभी भी कुछ ना कुछ ग्लिच है। अगर आप यूज़ ही कर रहे थे एन एक्स कैमरा को फुली इसके अंदर में इंटीग्रेट कर देना चाहिए, ताकि हमें जब भी अगर यूज़ करना हो तो N X pro mode use करके हम जो व्लॉग मोड को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो ये चीज़ें मेरा थोड़ा सा सजेशन होगा। तो दोस्तों ये जो है जनरल पर्सन के लिए काफ़ी अच्छा रोम है और एक गेमर के लिए भी बहुत अच्छा रोम है, बशर्ते वो जो सो आपको दो तीन घंटे तक का गेम प्ले एक साथ में ना लगातार चलता हो, तो अगर चलता भी है तो अगर आप एसी रूम में रह रहे हैं तो बेहतर है, काफ़ी अच्छे से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रोम जो है सो दोनों लोगों के लिए सजेशन है, एक जनरल पर्पस के लिए भी, एक गेमर के लिए भी, बट आपको थोड़ा थोड़ा अपने वे में समझना होगा इस रोम का यूजेज को। ओके तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो कर दीजिए लाइक शेयर कमेंट। जी हाँ, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो दोस्तों चैनल को लिए सब्सक्राइब। मैं रोज आपके लिए इस तरह से नए नए वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों मेरे साथ बने रहने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद एंड वंदे मातरम।